तो भाई अनिरुद्ध के अंदर भी वही खून बहता है जो आपके अंदर बहता है, जो मेरे अंदर बहता है। लेकिन ये जो खून है ना, इसमें खास तरीके का पदार्थ मिला हुआ है, एक ऐसा लिक्विड मिला हुआ है जो शायद आपके अंदर नहीं है और मेरे अंदर नहीं है, और वो है यूनिकनेस का, या फिर यूं कहें कि वो है ज़्यादा ओवर स्मार्ट होने का। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भला फिर से ये जो वेणु कुमार है ये अनिरुद्ध के पीछे क्यों पड़ गया। भाई देखो, मैं अनिरुद्ध के पीछे नहीं पड़ा हूं, अनिरुद्ध हमारे पीछे पड़ा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भला अनिरुद्ध ने ऐसा क्या किया कि वो हमारे पीछे पड़ा, क्यों पड़ा, मैं आप लोग को बता रहा हूं। देखो भाई, अनिरुद्ध ना सारी दुनिया को बेवकूफ बना रहा है। ये जो मेकर्स है ना दोस्तों, ये हमसे कई ज्यादा ऊपर खेल रहे हैं। अब मेकर्स के साथ हमारा कोई चेस का खेल तो चल नहीं रहा है जिसमें एक के बाद एक कोई बाजी दी जाएगी और शतरंज के विजेता का अनाउंसमेंट किया जाएगा, घोषणा की जाएगी, नहीं। लेकिन बेशक ही ये जो मेकर्स है ना, ये अनिरुद्ध के किरदार को एक ऐसे लेवल पर लेकर जा रहे हैं जहां से अचानक ही अनिरुद्ध को सही दिखा दिया जाए तो भी यकीन मानिए हम और आप उसकी आलोचना नहीं कर पाएंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भला अनिरुद्ध को अचानक से महान बनाना, वो भी इस जीरो के ग्राउंड लेवल से ऊपर उठा के, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता दोस्तों? सोचिए, क्योंकि आज तक अनिरुद्ध ने jhanak के बच्चों को स्वीकार नहीं किया, लेकिन क्या अनिरुद्ध ने एक भी बार jhanak को घर से निकालने के लिए कुछ किया? नहीं किया। क्या वो पुलिस स्टेशन गया? नहीं गया। क्या उसने अर्शी से बोला कि वो jhanak को निकाल देगा? नहीं, बल्कि उसने ये बोला कि वो चले जाएगी, अप्पू की शादी के बाद चले जाएगी। यकीन माने दोस्तों, अनिरुद्ध कहीं भी गलत नहीं है, वो इंस्टेंट बच्चों को स्वीकार नहीं कर रहा है, लेकिन एक ना एक पल में वो अचानक से आएगा, jhanak को बोलेगा कि मैं अर्शी के चार कारण से मजबूर था वगैरह वगैरह। लेकिन ये सब कुछ नहीं दोस्तों, ये सब कुछ नहीं है, बल्कि असली बात कुछ और है। और ये जो अनिरुद्ध बोस है ना, बस बासु साहब ना, ये इस घर का ऐसा चिराग है जिसके अंदर ना भाई कंटिन्यू रिलायंस का जो पेट्रोल है ना वो आते ही जा रहा है, फ्लो होते ही जा रहा है। ये जो लॉ है कभी रुकने वाली है। पूरा बोस परिवार जल्द ही उसका चिराग झुक जाएगा, यानी पूरा बोस परिवार का घमंड चकनाचूर हो जाएगा, क्योंकि भाई लैलोन के परिवार का राज जो खुलेगा और 25 साल पुराने jhanak ने इस राज को खोल के बासु परिवार को अपने घुटने पर लाना ही है। लेकिन पॉइंट वाली बात क्या है कि भाई ये सब कुछ होने के बाद भी अनिरुद्ध का कुछ नहीं बिगड़ेगा। अब अनिरुद्ध का कैसे नहीं बिगड़ेगा और अनिरुद्ध अचानक कैसे शैतान से महान बन जाएगा और अनिरुद्ध jhanak की ये कहानी कैसे एक हो जाएगी, ये सब कुछ जानते आइए आज ही के इस खास रिपोर्ट में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पे मैं वेणु कुमार आपके अपने पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और बड़े अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पे बात करें jhanak के इस ताजा तरीन एपिसोड की ना दोस्तों, अब jhanak की कहानी एक इंटेंस लेवल पर पहुंच चुकी है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भला ऐसा क्या हुआ है कि इंटेंस लेवल पहुंच गया। बीते कुछ दिनों से भाई आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, प्रेगनेंसी का लेवल चल रहा है, प्रेगनेंसी का ट्रैक चल रहा है, बार बार बच्चे को हक दिलाने की बातें चल रही हैं, जहां पे jhanak को उसके बच्चे का हक मिल ही नहीं रहा है। भाई अब आप ऐसा क्या करने वाले हैं कि भाई अनिरुद्ध और jhanak एक हो जाएंगे? देखो दोस्तों, सबसे बड़ी बात बताओ, jhanak और अनिरुद्ध एक साथ नाम भी लेता हूं तो भाई खत्म है, कहानी यहीं पे खत्म है। अब इन लोग एक साथ दिखते हैं अर्शी को तो सोचिए अर्शी का कितना खून खौल जाता होगा। सोचिए jhanak और अनिरुद्ध का एक साथ नाम लेने से ही वो लोग कहीं पर मौजूद है, इतना जिक्र करने से ही अर्शी और सृष्टि के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। इनके पैरों तले ना जमीन खिसक जाती है, इनके इनके जो नीचे ना जमीन में भूकंप आ जाता है, सर का आसमान फट जाता है, बादल गिरने लगते हैं इनके ऊपर, भाई चेहरे का रंग बदल जाता है, एक नीली एक पीली गिरीड़ बन जाते हैं इन लोग। और ऐसे में यदि इन लोग के नाम मात्र से ये सब कुछ हो सकता है, इतना तूफान आ सकता है, सुनामी आ सकती है, तो सोचिए ये लोग एक दूसरे के साथ दिख गए तो क्या होगा। और ऐसा ही होने वाला है, ऐसा ही होने वाला है, यकीन मानिए ऐसा होने वाला है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई मुझे क्या है, मुझे व्यूज पाना है, चैनल में आप लोग एंगेज रखना, मैं कुछ भी बोल रहा हूं। ना बाबा ना, जो मुझे सूत्र मिलता है, जो मुझे अपडेट मिलती है, मैं वही बताता हूं। बीते कितने भी एपिसोड में लोगों ने बोला कि आप झूठ बोल रहे हैं, आप आगे की कहानी बता रहे हैं, आप एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। नहीं भाई, हम ऐसा कुछ नहीं कर रहे। जो होने वाला कहानी के प्लॉटिंग अनुसार, मेकर्स के अनुसार, जहां से जो लीड मिल रही है, जैसा खबर हो रहा है, जैसा शूटिंग प्लॉटिंग चल रहा है, ठीक वैसा ही हम आपके सामने कहानी को लेकर आते हैं। हम अपनी तरफ से कुछ भी जोड़ के बताएंगे और वो तो होने वाला नहीं है, क्योंकि मेकर्स ना ही मेरा बाप है, ना ही कोई मेरा रिश्तेदार है। सीधी और साफ बात यह है कि भाई यहां पे मेरा किससे लेना देना नहीं है, मुझे इस शो से लगाव है और मैं आपके सामने रिव्यू दे रहा हूं जो मेरा काम है। हाँ, थोड़े बहुत पैसे आ जाते होंगे, लेकिन दोस्तों यहां पे मैं अपने पैशन को भी फॉलो कर रहा हूं और वो बात है मुझे इस शो के रिएक्शन को, रिव्यू को देना, जो मैं आपके सामने पूरी शिद्दत के साथ लेकर आता हूं। यकीन मानिए मुझे पूरा एक्सपीरियंस हो चुका है कि कहानी ऐसे टाइप की कहानी वो कहां आगे जाने वाली है। और कुल मिलाकर मैं आपको जो बता रहा हूं ना, वो यही बता रहा हूं कि अनिरुद्ध और jhanak एक हो जाएंगे। अनिरुद्ध को शैतान से महान दिखाना मेकर्स के लिए कोई बड़ी बात नहीं है भाई। ये जो मेकर्स होते हैं ना, कुछ स्टोरी को, कुछ कास्ट को इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि भाई आगे जाके उनकी गलती को कभी भी रिपीट किया जाए तो गलती ना हो और उन्हें टक से ना वापस हीरो बना दिया जाए। अब आप लोग सोच रहे हो कि भाई अनिरुद्ध हीरो है तो वापस हीरो क्यों बनाए? ना बाबा ना, अनिरुद्ध बीते कुछ दिनों से विलन है आपकी नजर में, मेरी नजर के स्टोरी के कास्ट की वजह से उसे विलन में नहीं लिया गया, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि भाई कोई अच्छा इंसान कभी गलत नहीं कर सकता है। यह बात गौर से सुनिए कि यह जरूरी नहीं कि कोई अच्छा इंसान गलत नहीं कर सकता, हर किसी से गलती होती है, हर इंसान से गलती होती है। तो अनिरुद्ध भी इंसान ही है, भगवान तो नहीं। भाई भगवान से भी गलती होती है यदि अच्छाई होती है तो फिर भला अनिरुद्ध कैसे नहीं कर सकता। अनिरुद्ध के साथ भी बहुत बड़ा हादसा हो रहा है और अनिरुद्ध जो ये सब कुछ कर रहा है, बच्चों को स्वीकार नहीं कर रहा, ये उसकी जिंदगी का वर्स्ट फेस होने वाला है, सबसे गंदा फेस होने वाला है। और इस फेस में यकीन मानिए हर इंसान की जिंदगी में एक ऐसा फेस आता है जब वो अपने आप में ही ना खुद की नजरों में ही गिर जाता है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि वो वापस उठ नहीं सकता। जिंदगी आपको मौके देती है, लगातार मौके देती है, आपको उठना पड़ेगा, वापस आना पड़ेगा, अपने किरदार में झांक कर देखना पड़ेगा, वरना ऐसा ना हो कि आप सारी जिंदगी भर खुद को आईने में ही कोसते रह जाओ और आपकी जिंदगी खत्म हो जाए। इसीलिए जिंदगी मौके देती है आपको ऊपर उठने का, और ऐसा ही कुछ ना दोस्तों अनिरुद्ध के साथ भी हो रहा है। फिलहाल अनिरुद्ध जहां पर खड़ा है वहां से अनिरुद्ध खुद को नहीं देख पाएगा, यह बात पूरी गारंटी है।
अब अनिरुद्ध खुद को देखकर ना कंघी कर पाएगा ना ही भाई आ मानते भाई बड़ी सेलिब्रिटी है कुछ ना कुछ कर, लेकिन अनिरुद्ध के किरदार से ही हमें नफरत है। हमें कुशाल आहूजा सर से कोई नफरत नहीं है, उनसे नफरत होगी भी तो उन्हें और मेरे बीच कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो कहाँ और मैं कहाँ। लेकिन रही बात दोस्तों, जो मुझे रिव्यू करना, जो रिएक्शन करना, जो मुझे बात बतानी है वो मैं बता रहा हूँ। मेकर्स को ये बात बखूबी पता है कि कुछ भी कर लो भाई, jhanak को अनिरुद्ध को वापस एक करना है, एक करना है तो अनिरुद्ध की सारी गलतियों पर मिट्टी डालना है, या फिर वो कहें कि अनिरुद्ध की एक भी गलती नहीं दिखाना है। अनिरुद्ध क्या बोलते हैं आप लोग देखिए, अनिरुद्ध क्या बोलते हैं, jhanak जाएगी, jhanak को भगाया, उससे धक्के मारकर लात निकालने की, लात मारकर बाहर निकालने की कोशिश की, ना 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 ना, पुलिस के पास गया, ना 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 ना, घर वालों को बोला निकाल दो, ना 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 ना, कुछ नहीं किया उसने, ये बोला कि आपकी शादी होगी चले जाएगी, ना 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 बाबा, हाँ हाँ हाँ, ये होना ही वाला है। और jhanak और अनिरुद्ध के बीच में यकीन मानिए दो चार गिले शिकवे क्या आ गए भाई, सृष्टि मैडम अर्शी मैडम के तो भाई पर लग गए, पंछी बनू उड़ती बुरू, भाई ऐसा ही कुछ इनका सीन चल रहा है। और यकीन मानिए भाई अर्शी को ना सारी चीजें पता है, jhanak अनिरुद्ध के बीच में कुछ ना कुछ हुआ होगा, लेकिन क्या करें भाई, क्या करें, शर्म और ईगो के बीच में कंपटीशन ही ऐसे होती है कि शर्म हार जाती है और कमबख्त ईगो जीत जाती है। इश्क के खेल में हमेशा ईगो जब आगे आता है तो इश्क वहीं खत्म हो जाता है। भाई दोस्तों बेशक ही मुझे अब बाद में वाह कहना, लेकिन कहानी को समझो कि क्या होने वाला है यहाँ पे। सबसे बड़ी बात है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई क्या होने वाला है, मैं ही नहीं बताऊंगा तो आप लोग क्यों सोचेंगे। मैं बता रहा हूं दोस्तों, यकीन मानिए बता रहा हूं। सबसे बड़ी बात क्या है कि jhanak और अनिरुद्ध दोनों के बीच में इश्क की कड़ी है। इश्क की कड़ी अर्शी को पता है और इस कड़ी को वो कड़वे घोट की तरह पी गई है, मीठे नीम को जूस बनाकर पी गई है। हाँ उसे अलग बात है कि उसे स्वाद नहीं आ रहा है, लेकिन कभी ना कभी पेट पे असर तो करेगा ना। जरूरी नहीं कि आपके जीभ में जिस चीज का स्वाद ना आए वो आपके पेट में जाकर आपके शरीर के लिए फायदा ना करे। अरे करेगा यार अर्शी, करेगा। तुमने जो पिया है ना मीठे नीम का पत्ता को, वो कड़वा है, मीठा नहीं है। कहने के लिए तुम्हें किसी ने मीठा नीम का पत्ता बोलकर दे दिया होगा। आप लोग सोच के भाई मीठा नीम कहाँ भाई, कहाँ शेफ बन रहे हो क्या भाई, कोई खाना कुकिंग की कहानी बता रहे हो ना। मैं आप लोग को जो बात बता रहा हूं वो शत प्रतिशत सच है कि अर्शी को यह बात पता है कि jhanak और अनिरुद्ध दोनों, jhanak और अनिरुद्ध दोनों एक ही हैं, इनके बीच में जो झगड़ा है ये बस एक दिखावा है। हाँ, क्योंकि अभी jhanak वापस अचानक से आई है, अनिरुद्ध के सामने खड़ी है और अनिरुद्ध उसे इंस्टेंट में रिएक्ट नहीं कर पा रहा, एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा, इसीलिए ये वजह। लेकिन अनिरुद्ध और jhanak दोनों को ये बात पता है कि कितना भी गिले शिकवे हो जाए, कितना भी लड़ लो, मना कर लो, एक दिन दोनों एक दूसरे को हक कर लेना, कहानी खत्म, पिघल जाएगा सारा ईगो। भाई इश्क की यही खासियत है, लग जाओ अपने हम सफर के गले तो पिघल जाए सारी नफरत और ईगो। ऐसा ही कुछ होने वाला jhanak अनिरुद्ध का। बेचारी अर्शी देखते रह जाएगी क्या? अर्शी देखने के लिए ही तो है भाई। अब इस कहानी में अर्शी का रोल क्या है? चुपचाप खड़े होकर मदारी की तरह तमाशा ही देखना है, उसके सामने दो बंदरों का खेल कर रहा है और बंदर कोई और नहीं बल्कि jhanak अनिरुद्ध। बेशक मैं भी बंदर कह रहा हूं, भले इश्क के बंदर कह लो, कैसे भी कह लो भाई, दो दिल एक जान है और इन लोग ऐसा ही करते। अब अर्शी को इन दोनों को अलग करने के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक ही चीज करना है उसको, क्या करना है, खत्म, खुद को खत्म कर लेना। दोस्तों आज का ये हमारा वीडियो भी होता है खत्म, टाटा गुड बाय। और इसी के साथ मैं मिलूंगा एक और नए अपडेट में jhanak के साथ। तब तक मुझे दे इजाजत और देखते रहे jhanak को स्टार प्लस पर और एनी टाइम डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर, और पाते रहे दोस्तों इसके सारे अपडेट्स को आपके अपने YouTube channel Times Of Media पर। Times Of Media को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है दोस्तों, यकीन मानिए सारे चैनल को किसी ने कोई प्रीमियम वगैरह रखा होगा, भाई हमारे यहाँ कुछ नहीं है, आपको सब्सक्राइब करना है चुपचाप, आपके पास आपका jhanak का अपडेट मिल जाएगा, वो भी डेली टाइम टू टाइम। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात यह है कि हम जो jhanak के एपिसोड्स की डिटेल में बात करते हैं ना, शायद आपको पूरे यूट्यूब में किसी और के पास वो अपडेट और वो रिव्यू ना ही मिले। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों, जो हम पॉइंट्स की बात करते हैं ना, जो खुलकर बातें करते हैं, वो दूसरा कोई और नहीं करेगा। तो मैं यकीन, तो मैं थोड़ी सी उम्मीद करूंगा आप लोगों के इतना एफर्ट डालने के बाद, इतने डिटेल बताने के बाद शायद आप लोग को ये मेरी वीडियो थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो। थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी तो वीडियो को बेशक अपना प्यार दे। प्यार कैसे दिखा सकते हैं आप लोग? लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, आप प्यार कैसे भी दिखा सकते हैं। मैं नहीं बोलता कि सिर्फ लाइक ही करिए, आप प्यार बस दिखाइए भाई। यही मैं चाहता हूं कि अनिरुद्ध भी प्यार दिखाए jhanak के ऊपर। आप अनिरुद्ध और jhanak कभी ना कभी प्यार दिखाएंगे, लेकिन आपका प्यार दिखाना बहुत जरूरी है ताकि मैं वापस आपके लिए नए एपिसोड से जुड़े नए अपडेट को लेकर जल्दी आ सकूं। मैं वेणु कुमार जल्दी मिलूंगा एक और अपडेट, तब तक मुझे दे इजाजत, बाय बाय, टेक केयर। देखते रहे jhanak को स्टार प्लस पर और इंटर डिजिटल पर स्टार पर, पाते रहे सारे अपडेट्स Times Of Media पर। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।